नमस्ते बच्चों आश्की हिंदी कक्षा में आप सब लोगों को हार्दिक स्वागत। आश्रम पांश्मी इकाई के दूसरा पाट बाग मेरा जीवन नामग कविदा के परजय करेंगे। सुबद्र कुमारी चौहान द्वारा लिगिद एक सुन्दर काविदा है मेरा जीवन। मेरा जीवन में सुबद्र कुमारी चौहान ने जीवन और जगत के प्रदी अपना आशावादी और सोस्त दृष्टिगों प्रगट किया है। कवैत्री की दृष्टि में जीवन सुग का सागर है इसमें सुग एवं दर्द के लिए कोई स्थान नहीं है आईए बच्चों सबसे पहले हम सुबद्रगुमारी चौहान के परजय करेंगे उत्रप्रदेश में इलाहाबाद के निहलपूर में जन्म 1921 में असहयोग आंदोलन के सिलसिले में कारावास त्रिधारा मुगुल यह कदंब का पेर सीधे साधे चित्र मेरा नया बच्चपन आधी प्रमुक रजनाये तो बच्चों हम शुरू करेंगे मेरा जीवन कविदा मेंने हसना सीका है में नहीं जानती रोना बर्सा करता पलपल पर मेरे जीवन में सोना में अब तक जान न पाई कैसे होती है पीडा हस हस जीवन में कैसे करती है चिंदा क्रीडा तो बच्चों इस भाग पर कुछ नाये शब्द है देखिए सीकना टुलर्ण पल मॉमंट सोना गोल्ड पीडा पेइन क्रीडा प्ले मेंने हसना सीका है में नहीं जानती रोना बर्सा करता पलपल पर मेरे जीवन में सोना मेरा जीवन सुबद्रगुमारी चौहान की अत्यंद लोगप्रिय का विदाओं में एक है इसमें जीवन सुघमाय होने का वर्नन है कवैत्री अपने जीवन का परजय देती है वे कहती है मेंने इस जीवन में हसना ही सीका है रोना में नहीं जानती हूँ मेरे जीवन में पल पल पर सोना ही बरस्ता रहता है अर्थात मेरे जीवन में सुग वा कुशी ही है दुख नहीं में अब तक जान न पाई कैसी होती है पीडा हस हस जीवन में कैसे करती है चिंदा क्रीडा कवैतरी कहती है में अब तक जान न सकी है कि पीडा कैसी चीज है क्योंकि मेरा जीवन सुख पूर नहीं है इस जीवन में पीडा कुछ भी नहीं कवैतरी के जीवन में हमेशा सुख ही इसलिए वहां दुख या पीडा प्रवेश नहीं कर सकती है। So students, the poem मेरा जीवन is written by सुबत्र कुमारी चौछान. The poetess is talking about her life. She learned to be happy in her life. There is only comfort and happiness in her life. She does not know what is pain because her life is full of comfort. तो बच्चों, सुबत्र कुमारी चौछान द्वारा लिगिद मेरा जीवन नामग का विदाके पहला भाग यहां खतम हो चुकी है। धन्यवाद।